हाय एवरीवन, आज की पर्टिकुलर वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो वैकेंसी के लिए वेट कर रहे थे वो वैकेंसी आउट हो गया। भाई क्या है, तो वो ईपीएफओ के तरफ से नया नोटिफिकेशन जारी किया है जो यूपीएससी के थ्रू एग्जाम लिया जाता है, उसका आपका एग्जाम होने वाला है। वैकेंसी आउट हो गया है तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का जो वेटिंग था ना वो खत्म हो गया। अब फाइनल लिस्ट आ गया, उसके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। इस रिक्रूटमेंट में जो 2023 का लॉन्च किया गया, इसमें क्या प्रोसीजर होगा, एग्जाम का वेट कब होने वाला है, एज लिमिट क्या है, पूरे फुल डिटेल्स में बात करेंगे। जो हमारे चैनल में नए हैं उसके लिए मैं हूं Jyoti from zero to placement. यहाँ पे हर एक चीजों का अपडेट्स दिया जाता है। मोर अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। ईपीएफओ एग्जाम होता है जहाँ पे आप ग्रुप ए या ग्रुप गैजेटेड ए ग्रुप के आप ऑफिसर बन सकते हो। ये जो एग्जाम होता है यूपीएससी के थ्रू होता है, मतलब यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू होता है। इस एग्जाम में आपको ओनली प्रीलिम्स का एग्जाम देना है, कोई मेंस नहीं देना है। इसके बाद जैसे ही आप क्वालिफाई करते हो प्रीलिम्स, आपको डायरेक्ट इंटरव्यू में फेस करना है। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। चलिए इसके बारे में डिटेल्स में बात करते हैं। देखिए ईपीएफओ की तरफ से जो नोटिफिकेशन जारी किया है, इसके जो लिस्ट है ये मुझे एक पेपर कटिंग में मिल रहा था, तो मैंने उस पेपर से इसको लिया है जिस एग्जाम का वो देखने को मिलता है। ये जो नोटिफिकेशन है ये 25 फरवरी से आपका लॉन्च होने वाला है, मतलब 25 फरवरी से लेके 17 मार्च तक आप इसे अप्लाई कर सकते हो। चाहे आप 12 बजे के बाद से, मतलब 25 तारीख के 12 बजे के बाद से आप इसे अप्लाई करना आपका स्टार्टिंग हो जाएगा। तो इसमें वैकेंसी देखने को जो मिलता है यहाँ पे 418 वैकेंसी जो है ओनली फॉर इन्फोर्समेंट ऑफिसर के लिए, मतलब अकाउंटेंट ऑफिसर के लिए। और वो जो 159 पोस्ट है वो आपका जो पोस्ट होता है वो आपका थोड़ा हायर लेवल का पोस्ट यहाँ पे देखने को मिलता है। तो टोटल यहाँ पे जो पोस्ट है ये है आपका 577 पोस्ट। तो बहुत अच्छा पोस्ट है, बहुत वेटिंग जो लिस्ट था वो हम लोग का खत्म हुआ, बहुत टाइम के बाद ये वैकेंसी लॉन्च किया गया। अब चलिए इसे प्रिपेयर करना है। तो यहाँ पे देखिए कट ऑफ आपको पता ही है कि इस गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से आपको यहाँ पे वैकेंसी छूट दिया जाता है for the S C S T candidates के लिए, ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए, फिजिकल हैंडी कैंडिडेट्स के लिए। और वो 159 वैकेंसी जो है वो assistant provident fund officer commissioner के लिए दिया गया है। तो टोटल मिला के मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया कि कितने आपका पोस्ट यहाँ पे देखने को मिलता है। दूसरा हमें बात करते हैं कि यहाँ पे एज लिमिट जो दिया जा रहा है, एज लिमिट जो है वो आपका मैक्सिमम 35 इयर्स, मतलब स्टार्टिंग है आपका मिनिमम 21 से स्टार्ट हो गया है और मैक्सिमम 35 इयर्स यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। लेवल अगर पे स्केल का बात करें तो लेवल यहाँ पे 10 के हिसाब से आपका यहाँ पे पे स्केल देखने को मिलता है। मैंने जैसे ही आपके एग्जाम के बारे में आपको डिटेल्स में जो बताया था कि आपका एग्जाम जो होगा रिटर्न होगा और ओनली इंटरव्यू यहाँ पे देखने को मिलता है। दूसरा मैं बात करें कि यहाँ पे 25 से 17 फरवरी तक आप यहाँ पे सॉरी 25 फरवरी से लेकर 17 मार्च तक आप इस एप्लीकेशन को फॉर्म भर सकते हो। मैंने वैकेंसी के बारे में ऑलरेडी आप लोग को इन्फॉर्म कर दिया था। अब हम लोग बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी के लिए। तो आपके पास कोई भी ग्रेजुएट डिग्री होना चाहिए, आपके पास ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, तभी आप ये यूपीएससी का एग्जाम सब दे सकते हो। दूसरा में अगर आपका क्वालिफिकेशन डिप्लोमा कंपनी लॉ में हो या लेबर लॉ में हो तो भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया था कि अपर एज लिमिट जो है लास्ट आपका थर्टी फाइव ईयर्स यहाँ पे देखने को मिलता है। अब एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में बात करें तो पैटर्न जो होता है वो एक ही पेपर है जिसमें आपका दो पार्ट में डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा, जहाँ पे आपका टोटल मैक्सिमम मार्क्स थ्री हंड्रेड का देखने को मिलता है और टाइमिंग जो है वो दो घंटे का आपको देखने को मिलेगा। अगर इसके पूरे डिटेल्स में चाहिए कि भाई इसका सिलेबस क्या है, पूरे डिटेल्स में बात करना है तो हमें कमेंट कीजिएगा, उसके ऊपर भी वीडियो आपको बता देंगे। स्केल के बारे में मैंने ऑलरेडी आप लोग को इन्फॉर्म कर दिया था। तो अब आप लोग का वेट खत्म हुआ, अब जल्द से जल्द जाइए। पच्चीस तारीख को इसके जो लिंक है मैं ट्वेंटी फाइव को प्रोवाइड कर दूँगी अपने वेबसाइट में, वहाँ से जाकर आप इसे कैसे अप्लाई करना है इसके पर्टिकुलर वीडियो भी मैं आप लोग को इन्फॉर्म बना दूँगी, इन द इवनिंग में आ जाएगा आपका। तो इसके वीडियो को जाके आप जल्दी से जल्द चेकआउट कीजिए और पच्चीस तारीख से आप अपना फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा मैं बात करें कि इसके application fees only twenty five rupees for the all the candidate, जो एस सी एस टी और कैंडिडेट्स है, फ़िज़िकल हैंडीकैप कैंडिडेट्स है, उन लोग के लिए कोई भी फीस यहाँ पे नहीं करना है। वीडियो आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसे ही मोर अपडेट्स पाने के लिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच.